Hello friends, myself Priya Saini और मैं आप सभी का अपने चैनल Journey of Aim में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपकी जो कॉम्पिटिशन्स हैं वो भी बहुत अच्छे जा रहे होंगे। दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर एक पोयम लेकर आई हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हम गुरु तेग बहादुर जी पर प्रकाश पर्व मना रहे हैं, जिसके लिए अलग-अलग कॉम्पिटिशन्स अलग-अलग स्कूल में होते रहते हैं। तो दोस्तों ये पोयम आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकती है, इसीलिए मैं इसके ऊपर आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ। I hope मेरी जो ये वीडियो है ये आपके लिए हेल्पफुल होगी, आप लोगों को पसंद आएगी और मैं ऐसे ही टाइम टाइम पर आपके लिए अच्छे से अच्छी वीडियो लेकर आती रहती हूँ। So guys, I humble request to all of you, if you like my video, please subscribe my channel, like my video and share my video to your all friends, family. Okay, so let's start today's poem, Glorious Martyrdom of Guru Tegh Bahadur poem. कि जो गुरु तेग बहादुर हैं उनका जो गौरवमयी शहादत है उसके ऊपर आपको कविता लिखनी है। तो दोस्तों ये कविता आप लिख सकते हैं और अपने आप को एक कह सकते हैं कि फर्स्ट प्राइज़ आप जीतने के लिए एक अच्छी से अच्छी पोयम आप यहाँ पर लिख सकते हैं। दोस्तों जल्द ही मैं इसके ऊपर आपके लिए एक और पोयम लेकर आऊँगी इस टॉपिक के ऊपर। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, क्योंकि उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी और जैसे ही वीडियो अपलोड होगी आप उसे देख सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। We shall not forget the martyrdom of Guru Tegh Bahadur. Whoever gave his life for the sake of others, oh the Guru, oh the great Guru Tegh Bahadur ji. तो आप इसका मीनिंग समझिए कि हमें जो गुरु तेग बहादुर जी की शहादत है उसको कभी नहीं भूलना चाहिए। हम कभी नहीं भूलेंगे जिन्होंने अपनी लाइफ दूसरों के लिए दे दी। ओह the great Guru Tegh Bahadur ji, ऐसे महान गुरु तेग बहादुर जी। India has become an evil place invaded by the Mughal race. Aurangzeb was the Mughal king and he only wanted one thing, to make all the people from him to turn Hindu into Muslim. अब इसका मीनिंग समझिए कि India has become a evil place. जो इंडिया है वो एक बुराई का जगह बन चुकी थी जहाँ पर मुगल्स रहने लगे थे। औरंगजेब था जो वो मुगल्स का किंग था और वो क्या चाहता था? वो केवल एक चीज़ चाहता था कि जो ऑल पीपल्स हैं यहाँ पर हिंदू, उन्हें किस में बदल दे? मुस्लिम्स में। ठीक है, तो दोस्तों पोएम्स आई होप आपको अच्छी लग रही होगी, और अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। मैं आपसे यही चाहती हूँ, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है। One day Hindu saints from Kashmir came desperately to the to his door. O helper of the weak, O destroyer of the trades, we beg you to protect us, we beg you to protect us from the merciless Mughals. एक दिन जो हिंदू साहिब कश्मीर से आए, जो कश्मीरी पंडित थे, उन्होंने कहा, उन्होंने गुरु तेग बहादुर जी का दरवाज़ा खटखटाया, कहा ओ हेल्पर ऑफ वीक, मतलब जो कमज़ोर की सहायता करता है, जो पापियों का नाश करता है, हमारी मदद करो, हम अपने आपसे अपनी सुरक्षा की भीख मांगते हैं। फ्रॉम the merciless Mughals, जो ये मुगल्स हैं इससे हमें बचाओ। Guru Tegh Bahadur ji wore his turban beautifully, he commanded masterfully, O Emperor of Delhi, O Emperor of Delhi, you may try to convert me, but if you not succeed, if you not succeed, then you do Hindu free, then you do Hindu free. They tortured the Guru devotees, but they had no fear of death. Then the execute chopped off the Guru's head. अब इसका मीनिंग समझिए बच्चों कि जो गुरु तेग बहादुर जी थे उन्होंने अपनी जो टर्बन है उसको ब्यूटीफुली पहना और कहा ओ एम्परर ऑफ दिल्ली, कि जो एम्पर के सम, दिल्ली के जो सम्राट हो, अगर तुम मुझे परिवर्तित कर देते हो, अगर तुम मेरा धर्म परिवर्तित कर देते हो, तो समझो सारे हिंदू ने अपना धर्म परिवर्तित कर लिया। इसके लिए उन्होंने गुरुजी को बहुत टॉर्चर किया, लेकिन उनके दिल में कोई फियर नहीं हुआ, कोई डर नहीं हुआ। Then the execute chopped off the Guru's head, और उन्होंने जो गुरुजी का सिर है वो सर काट दिया, बिल्कुल धड़ से अलग कर दिया। We always remember the martyrdom of Guru Tegh Bahadur ji, कि जो गुरु तेग बहादुर जी की शहादत है वो हमेशा हमें याद रहेगी। ही शाइन्स लाइक कोहिनूर, वो कोहिनूर की तरह हमेशा चमकते रहेंगे। इन आवर हार्ट ऑलवेज, हमारे दिलों में। तो दोस्तों ये आपकी पोयम थी। आई होप आपको पोयम अच्छी लगी होगी, और अगर आपको पोयम अच्छी लगी है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर मुझे अपना सपोर्ट दें, क्योंकि आप लोगों के सपोर्ट के बिना मैं कुछ भी नहीं हूँ। जो हूँ वो आपसे हूँ। तो आप लोगों का ऐसे ही सपोर्ट रहे तो मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर चीज़ें लेकर आती रहूँगी। तब तक के लिए all the best for your competition. Thank you so much.